Hello friend, welcome to Vajirao Reddy Institute. Today analysis के आज के अंक में हम 7 फरवरी 2024 के दो प्रमुख मुद्दों पर चर्चा करेंगे। एक है, जैसे पता होगा कि कल ही उत्तराखंड विधानसभा में समान नागरिक संहिता, उत्तराखंड समान नागरिक संहिता 2024 विधेयक पेश किया गया है। तो इसको लेकर हम देखेंगे कि ये विधेयक क्या है, इसमें क्या-क्या बातें की गई है, थोड़ा सा समझेंगे कि समान नागरिक अधिकार संहिता क्या है, हालांकि उस पर हम चर्चा कर दिए हैं, और इस विधेयक की विशेषताएं क्या है, और इसको लेकर जो है ये जो दो प्रमुख धर्म हैं, हिंदू और मुस्लिम, उसमें क्या-क्या जो है चेंज आएगी उत्तराखंड को, उनको लेकर क्या उसमें बदलाव करने पड़ेंगे उनके नागरिक संहिता को लेके। दूसरा है एक न्यूज है नेक्स्ट, NexCAR19 या C A R, C R T जो सेल थेरेपी है, ये एक्चुअल में कैंसर और ख़ासतौर से ब्लड कैंसर के इम्यूनोथेरेपी है। इसको लेके पहले भी न्यूज़ में था, अक्टूबर में ही न्यूज़ में था, क्योंकि इसको लेकर व्यावसायिक इलाज के लिए दे दिया गया है। अभी आज के न्यूज़पेपर में था कि जो है इससे जुड़ा एक मामला कि एक डॉक्टर हैं दिल्ली के, उनका इलाज इसके थ्रू हुआ है और वो कैंसर कोशिका से पूरी तरह से मुक्त हो गए हैं। अभी उनके पास, उसके उनके शरीर में कैंसर कोशिका का कोई भी लक्षण नहीं दिखाई दे रहा है। इसके पहले वो उन्होंने अपना पूरा बोन मैरो ट्रांसप्लांट भी करा लिया था, फिर भी उनको कोई लाभ नहीं हुआ था। तो ऐसे में ये मुद्दा चर्चा में है, इसको हम समझने की कोशिश करते हैं। ठीक है, आइए चलिए पहला देखते हैं उत्तराखंड समान नागरिक संहिता। देखिए यही लिखा है, उत्तराखंड समान नागरिक संहिता उत्तराखंड 2024, समानता द्वारा समरसता। तो यानी कि ये जो विधेयक है ये समरसता लाना चाहता है समानता के द्वारा, यानी कि इक्वलिटी लाना चाहता है यूनिफॉर्मिटी के द्वारा। ठीक है, तो इस विधेयक का मोटो है कि समानता द्वारा समरसता, यानी समरसता के द्वारा समानता लाने की बात की गई है। Uniformity, foster equality with uniformity इसका मोटो है। इसमें जो अभी कल ही लाया गया था, हालांकि इसके लिए जो है 2022 में ही जो सरकार जब आई थी तो वहाँ की जब चुनाव हुआ था तो वहाँ की सरकार ने कहा था कि वो UCC लाएगा, जो है यूनिफॉर्म सिविल कोड या समान नागरिक संहिता को लाने की बात की गई थी। इसके बाद एक कमेटी बनी थी सुप्रीम कोर्ट के रिटायर्ड जज जस्टिस रंजना देसाई की अध्यक्षता में, 5 सदस्य, तो उसने अभी कुछ ही दिन पहले रिपोर्ट दिया था और उस रिपोर्ट को के आधार पे जो है एक ड्राफ्ट विधेयक को उत्तराखंड के विधानसभा में पेश किया गया है। और कहीं ना कहीं इस मामले में अगर ये विधान बन जाता है तो उत्तराखंड आज़ादी के बाद पहला राज्य होगा जहां पे अपना समान नागरिक संहिता होगा। पहला, पूरे भारत में पहला राज्य नहीं है, क्योंकि गोवा में पुर्तगीज के समय से ही एक समान नागरिक संहिता चल रही है। वो पहला राज्य है जहां समान नागरिक संहिता हुए पुर्तगीज कानून के आधार पे ही है, लेकिन वो आज़ादी के पहले से चला आ रहा है। आज़ादी के बाद उत्तराखंड पहला राज्य होगा जहां समान नागरिक संहिता आएगा। ठीक है, तो इसमें कई सारी विशेषताएं हैं। जैसे कि नागरिक संहिता का ही बात किया जाए तो ये जो है नागरिक संहिता या सिविल, उसमें विवाह, उत्तराधिकार, बच्चों को गोद लेना, संपत्ति, इस तरह के फैमिली मैटर्स से जुड़ी हुई चीज़ें इसमें शामिल होते हैं समान नागरिक संहिता में। और यूनिफॉर्म सिविल नागरिक संहिता मतलब सभी, जो सभी धर्म हैं उनके मानने वालों के लिए एक समान नागरिक संहिता होनी चाहिए, जो सभी नागरिकों को माना जाए बिना उनके कोई धार्मिक या इस तरह के भेदभाव को देखते हुए। ठीक है, तो आइए चलिए देखते हैं चर्चा में क्यों है। चर्चा में इसलिए है क्योंकि उत्तराखंड सरकार ने 6 फरवरी को विधानसभा में समान नागरिक संहिता 2024 विधेयक पेश किया है। यह विधेयक विवाह, तलाक, उत्तराधिकारी जैसे क्षेत्रों में महत्वपूर्ण परिवर्तन करता है। और आपको पता होगा कि इस विधेयक की एक खास बात है कि ये जो विधेयक है यह संविधान के भाग 21 के तहत जो सूचीबद्ध अनुसूचित जनजातियों हैं, यानी जो भाग 21 के तहत अनुसूचित जनजाति हैं, तो जो उत्तराखंड में अनुसूचित जनजातियां लगभग तीन परसेंट वहां की जनसंख्या है, उनको छोड़कर बाकी सारे जनसंख्या, बाकी सारे वहां के निवासियों पर जो है उत्तराखंड के निवासियों पर ये लागू होगा। ठीक है, तो जो जनजाति है उत्तराखंड की वो इसके दायरे से बाहर है, उसके सिवा सब पे लागू होगा। और ये उनके किसी भी धर्म के परवाह किए बिना सभी नागरिकों के लिए विवाह, तलाक, भूमि संपत्ति, विरासत जैसे एक समान कानून का प्रस्ताव करता है। ठीक है, अब जरा देखते हैं कि समान नागरिक संहिता क्या होता है। तो देखिए, समान नागरिक की संहिता है एक ऐसे नागरिक या सिविल कानूनों से है जो कि एक समान होती हो, यानी उसमें विवाह के लिए, संपत्ति बंटवारे को लेके, गोद लेने को लेके, तलाक को लेके, जो एक समान चीजें सब में शामिल होती हो। भारत के संविधान का नीति निर्देशक सिद्धांत के तहत अनुच्छेद 44 जो है वो समान नागरिक संहिता की बात करता है। और इसमें कहा गया है कि भारत के पूरे क्षेत्र में नागरिकों के लिए एक समान नागरिक संहिता लाने का प्रयास भारत की जो है, भारत के संविधान के तहत किया गया है। जैसे कि आपको पता होगा कि जो नीति निर्देशक तत्व होते हैं वो एक तरह से ना फिलोसफिकल होते हैं, लेकिन ये जवाहरलाल नेहरू के शब्दों में जो है, हमारे प्रधानमंत्री के शब्दों में कि ये जो है जो विधायिका है या राज्य सरकार है या राज्य यानी जो या तो केंद्र सरकार या राज्य सरकार, दोनों मिला के राज्य बोला जाता है, उनके ऊपर एक सामाजिक और इस तरह की नैतिक बाध्यता थोपते हैं कि वो इसको लाने के लिए प्रयास करें। तो उसी उसी को आधार बनाते हुए जो है उत्तराखंड सरकार ने समानता को लाने के लेकर, यूनिफॉर्मिटी को बढ़ावा देने को लेकर जो है ये अपना विधेयक लाया है। इस विधेयक के बारे में अगर थोड़ा सा बात कर ले तो ये एक तरह से ऐसा है जो इसके पहले, यानी अगर इस विधेयक को देखा जाए पेश करने के बाद जो है समान नागरिक संहिता विधेयक आज़ादी के बाद किसी भी राज्य में पहला ऐसा कदम है, क्योंकि इसके बाद ही अन्य राज्यों द्वारा मांग की जाएगी। अभी गोवा में जो है समान नागरिक संहिता पुर्तगीज शासन के समय से ही चली आ रही है, लेकिन वो आज़ादी के पहले है। आज़ादी के बाद उत्तराखंड पहला ऐसा राज्य है जिसने इसका विधेयक पेश किया है और इसमें यह कानून उत्तराखंड के सभी निवासियों के लिए लागू होगा। वो कैसे निवासी? जो एक वर्ष या उससे अधिक समय तक राज्य में रहने वाले हों या केंद्र राज्य सरकार की योजनाओं का लाभ प्राप्त करने के लिए परिभाषित किया गया हो। यानी कि उत्तराखंड के निवासी उन्हें माना जाएगा, जो एक समय से ज्यादा अगर उत्तराखंड में रह रहे हैं उन पर भी लागू हो जाएगा, और ऐसे लोग जो राज्य के द्वारा और केंद्र की जो योजनाएँ हैं उनका लाभ लेने के लिए जो है वहां पे उत्तराखंड के निवासी के रूप में मानता हूं। ये दूसरा प्रावधान क्या है कि कई ऐसे लोग जो उत्तराखंड से बाहर रह रहे हैं उन पर भी ये कानून लागू होगा। बाकी बाहर के लोग अगर उत्तराखंड में एक साल से ज्यादा लग रहे हैं तो वहां भी ये कानून, ये नियम जो है लागू होगा। ठीक है, इस विधेयक के प्रमुख अगर हम प्रावधानों की या विशेषताओं की बात करें तो इसमें दो तीन चीजें, जैसे ये विवाह की बात करता है और विवाह के साथ ही विवाह के साथ तलाक, फिर ये एक जो है तलाक के साथ संपत्ति, और विवाह के ही साथ ही इसने लिव इन रिलेशन को भी एज ए विवाह करके उसको भी एक तरह से अमली जामा या कानूनी अमली जामा पहनाने और उसमें भी पर्याप्त रक्षोपाय करने का प्रावधान ये करता है। तो विवाह, लिव इन रिलेशंस, विवाह से ही जुड़े तलाक और संपत्ति बंटवारे, उत्तराधिकार, गोद लेने की प्रथा, इन सारे पहलुओं को करता है। एक एक करके अगर हम देखें तो जो विवाह की आयु है इसके तहत, इस UCC उत्तराखंड के प्रस्तावित UCC के तहत विवाह की आयु पुरुषों के लिए 21 वर्ष कर दी गई है और महिलाओं के लिए 18 वर्ष। अगर जैसे जो सामान्य तौर से जो लोग होंगे उनको तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि ज्यादातर जो है हिंदू विवाह अधिनियम से, माने बहुसंख्यक जनसंख्या जो है हिंदू विवाह अधिनियम से या जो सामान्य जो विवाह विशेष विवाह अधिनियम यानी जो गैर जाति या गैर धर्म के लोग भी आपस में कर सकते हैं, यानी जो कोडिफाई है, इन दोनों में विवाह का जो है या और भी जो ईसाई और इस तरह के धर्म है उनमें विवाह की उम्र पुरुषों के लिए 21, महिलाओं के लिए 18 है। लेकिन जो हमारा मुस्लिम धर्म है, जो अपने मुस्लिम विवाह अधिनियम या शरिया लॉ से चालू हो, होता है, हालांकि वो भी कोडिफाई किया गया है, उसमें जो है वह विवाह की उम्र जो है वो कम है। आ, कुछ लोग उसे तेरह साल के बाद ही मानते हैं, हालांकि उसको सामान्य तौर से सोलह और इस तरह की बात की जाती है, जिसको लेके जो कहीं ना कहीं बाल आयोग जो है सुप्रीम कोर्ट तक में भी गया है कि कहीं ना कहीं ये विवाह जो है ब, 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 बच्चों का उम्र में जो है अठारह वर्ष को लेकर करना है, और वो मामला भी सुप्रीम कोर्ट में संवैधानिक पीठ के पास वो पड़ा ही है। ठीक है, तो उसी तरह से कि इस, इसको 18 साल महिला का और 21 साल पुरुष का, सभी अक्रॉस द धर्म, किसी भी धर्म का हो विवाह होगा तो पुरुष की उम्र 21 साल होगी, महिला की उम्र 18 साल होगी। साथ ही में विवाह के समय पुरुषों के पास जीवित पत्नी नहीं होनी चाहिए या महिलाओं के पास जीवित पति नहीं होना चाहिए और दोनों जोड़े स्वस्थ दिमाग के होने चाहिए, यानी स्वस्थ दिमाग के होने चाहिए। दूसरा, जो पति और पत्नी हैं, जब विवाह हो रहा है तो उनके पास कोई और जीवित पति या पत्नी, पति के पास पत्नी नहीं होना चाहिए, पत्नी के पास पति नहीं होना चाहिए, यानी कि यह एकल विवाह की बात करता है। ठीक, अभी तक क्या रहा है कि जो बाकी एक मुस्लिम धर्म को छोड़कर बाकी सभी धर्मों में एकल विवाह की ही बात है। ठीक है, मुस्लिम धर्म में जो है एक से अधिक विवाह की बात की जाती रही है, एक पत्नी के रहने के साथ ही साथ एक से ज्यादा विवाह, हालांकि वो पति के लिए नहीं, पति के लिए है कि एक से ज्यादा विवाह कर सकता था, पत्नी नहीं। तो अब यहाँ पे ये भी एकदम कर दिया गया कि जो पुरुष है, जो महिला है, चाहे वो किसी धर्म का हो, वह एक से ज्यादा विवाह नहीं कर सकते हैं अगर उनकी पत्नी, मतलब एक पत्नी जीवित है तब तक वही रहेगा, दूसरा विवाह नहीं कर सकते हैं। महिला भी अगर पति जीवित है तो वो विवाह कर सकता है, दूसरा नहीं। हाँ, अगर जीवित नहीं है तो कोई रोक नहीं है, फिर वो विवाह कर सकते हैं। देखिए, इस तरह के मामले उठते रहे हैं। जैसे सुप्रीम कोर्ट ने भी एक अपने विवाह उसमें जो है सरला मुदगल मामले में कहा था कि जो है, जो कि विवाह के लेकर जो है धर्मांतरण कर रहे थे, तो उन्होंने उसको पहले तो धर्मांतरण पे रोक लगाया था और उस समय ये कहा भी था कि ये चीजें बताती है कि कहीं ना कहीं यूनिफॉर्म सिविल कोड होना चाहिए, क्योंकि उसके कई सारे लोग उसका दुरुपयोग करते हैं। तो ये दूसरा है कि चाहे किसी भी धर्म का हो, महिला और पुरुष यानी एकल विवाह यानी पॉलीगमी बहुविवाह का प्रथा का ये निषिद्ध करता है। निषिद्ध रिश्तों के तहत विवाह नहीं किया जा सकता है, एक ये प्रावधान है जिसमें पिता, माता, दादा, दादी के तत्काल परिवार को शामिल किया जा सकता है, यानी जो भाई बहन है। अब ये ये थोड़ा सा इसको लेके जो कह सकते हो कि ये धर्म विशेष हो सकता है, हालांकि इसमें किसी भी धर्म के लिए निषिद्ध रिश्तों को इसमें शामिल किया गया है। ठीक है, हिंदू विवाह में तो है ही है निषिद्ध रिश्तों को रोकने के लिए, और वो भी।
लेकिन कुछ धर्म के लोगों में या कई जगह कई प्रांतों में हिंदू धर्म में भी जो है इस तरह की शादियां होती हैं। तो उत्तराखंड में ये इसने लगा दिया कि इस तरह के जो है विवाह नहीं हो सकते हैं। साथ ही अब ये तो प्रावधान है, ये नॉर्मल शर्तें हैं, कानूनी शर्तें कि लड़की की उम्र 18 साल, लड़के की उम्र 21 साल, शादी के समय दोनों में से किसी के और के न पति हो न पत्नी हो, पति की कोई पत्नी नहीं होनी चाहिए, पत्नी की कोई पति नहीं होना चाहिए और निषिद्ध रिश्तों में विवाह नहीं होना चाहिए। इसके बाद वह जो है कानून जो है, अगर कोई अब विवाह कैसे होना चाहिए उसकी प्रक्रिया में जो पहले जैसे चल रहा है, जैसे मुस्लिम निकाह कर सकते हैं, सप्तपदी हिंदू विवाह को सप्तपदी कहा जाता है, आनंद कारज सिख विवाह और अन्य धार्मिक रूप के तहत से वो जैसे विवाह के प्रक्रिया जैसे अपनाए जाते हैं उसी तरह से अपनाया जाएगा। लेकिन वो शर्तें हैं कि लड़की की उम्र 18 साल, लड़की की उम्र 21 साल, दोनों के कोई और जीवित पति पत्नी न हो और रिश्ता निषिद्ध निषिद्ध रिश्ते में विवाह नहीं हो रहा हो तो वो अपने अनुसार विवाह कर सकते हैं। और क्या है, जैसे ही विवाह हो तो प्रत्येक विवाह को 60 दिनों के अंदर <coughs> पंजीकृत कराना होगा। नहीं कराने पर कोई दंड नहीं है, लेकिन अगर पंजीकृत विवाह नहीं है तो फिर और सरकार की जो योजनाएं हैं उसका लाभ नहीं मिल सकता। यानी इस तरह से देखा जाए तो विवाह को रजिस्ट्रेशन कराने को लेकर प्रेरित किया जा रहा है। दूसरा, तलाक की याचिका की निर्दिष्ट अदालतों में दायर की जानी है और डिग्री के 60 दिनों के भीतर जारी की जानी है। पुरुष और महिला दोनों गुजारा भत्ता और भरण पोषण के हकदार होंगे और परिवार परिवार न्यायालय के आदेशों के विरुद्ध उच्च न्यायालय में या उच्च के ऊपर के न्यायालयों में अपील की जा सकती है। अब यह मामला है तो यह भी देखिए कि कहीं ना कहीं तलाक को भी एक समान बना रहा है, जिसमें पुरुष और महिला दोनों को तलाक लेने का अधिकार होगा, दोनों को भरण पोषण पाने का अधिकार होगा और मुकदमा न्यायालय में जो है पारिवारिक न्यायालय के बाद जो है अपीली न्यायालय भी अधिकारिता होगी। साथ ही जो महत्वपूर्ण है लिव इन रिश्तों में, लिव इन रिलेशन वो है जिसमें कहा गया है कि पुरुष और महिला, इसमें यह भी कहा गया है कि दो पार्टनर, उसमें भी पुरुष और महिला, यानी हेट्रोजेनस रिश्ते को ही इसमें विवाह और इसके में माना गया है। होमोसेक्सुअल रिश्तों के लेकर इसमें कोई प्रावधान नहीं है। पुरुष और महिला एक साथ रहते हो और लगभग वही सारी चीजें उन्हीं सारी जिम्मेदारियों उन्हीं तरह की चीजों को करते हो जो विवाह के अंदर करते हो, तो उसको लिव इन माना गया है। और ऐसे में ऐसे लिव इन रहने वाले जोड़े, यानी उसमें भी यह है कि अगर लड़की 21 साल से कम हो तो भाई लड़का तो 21 साल से कम होगा तो वो विवाह या उस तरह से कर ही नहीं सकता। अगर लड़की 21 साल से कम है यानी 18 साल की है तो भी वो लिव इन में रह सकती है, लेकिन अगर 21 साल से कम कम है तो इन दोनों के लिए जैसे क्या है कि पहले अगर लिव इन रिलेशन में रह रहे हैं तो आप जो भी जोड़ा रह रहा है उसको जल्द से जल्द एक रजिस्ट्रार के पास जाके अपने लिव इन रिलेशन का रजिस्ट्रेशन कराना होगा। और अगर लड़की की उम्र जो है 21 साल से कम है तो उसकी सूचना उसके माता-पिता या अभिभावक को रजिस्ट्रार उपलब्ध कराएंगे। साथ ही में अब इसके बाद करने के बाद अगर अनुमति जो है मिल गई, मतलब वो लिव इन में रह रहे हैं, फिर अलग होना होगा तो जाके फिर से रजिस्ट्रार के यहाँ वो अपना लिव इन रिलेशन वाला जो है मतलब उसको फॉर्मली खत्म करना है। यानी जैसे लिव इन रिलेशन को एक कहा जाता है कि दो वयस्क लोग मिलके कॉन्ट्रैक्ट में है तो कॉन्ट्रैक्ट है तो उसको फॉर्मल कर लो और इसके बाद हटना है तो उसको इनफॉर्मल कर लो। साथ ही में इसमें रिलेशन में भी ये रहना है कि निषिद्ध वाला बात नहीं, जैसे कि कोई शादीशुदा व्यक्ति लिव इन में नहीं रह सकता है, यानी जो शादीशुदा के लिए लगभग शर्तें हैं उसी की जो है इसके लिए भी ये कही जाएगी। साथ ही लिव इन रिलेशंस में से जब बच्चा पैदा होगा उसको पूरे कानूनी राइट मिलेंगे। लिव इन रिलेशन में से अगर पति छोड़ देता है तो महिला को गुजारा भत्ता प्राप्त करने का अधिकार होगा। साथ ही अगर रिलेशनशिप पंजीकृत नहीं किया जाता है तो तीन महीने तक की जेल और दस हजार रुपए तक का जुर्माना भी हो सकता है। और इसमें धार्मिक सीमाओं से परे जाकर मुस्लिम महिलाओं सहित सभी को गोद लेने का भी अधिकार दे दिया गया है। और साथ ही में एक और चीज रोक दी गई है, जैसे हलाला या इद्दत, यानी तलाक पति की मृत्यु के बाद एक महिला को जिन इस्लामी प्रथाओं से गुजरना पड़ता है, हलाला ये होता है कि अगर तलाक हो गया है उसको फिर से अपने पति से शादी करना होता है तो फिर उसको किसी और से शादी करके तलाक लेके फिर किया जाता है। इद्दत ये होता है कि कुछ समय तक, तलाक के कुछ समय के बाद ही वो शादी कर सकते हैं। अभी जो इमरान खान की बीबी है पाकिस्तान के जो पूर्व प्रधानमंत्री, उनको इद्दत को लेकर ही सजा दी गई है। तो इस तरह के मामलों को भी ये रोक लगाता है और इसमें ये नाम नहीं लेता है, लेकिन ये कहता है कि तलाक लेने के बाद कोई भी व्यक्ति स्वेच्छा से किसी और से शादी कर लेता है और उसको लेकर किसी और प्रक्रिया को पालन करने की जरूरत नहीं है, और जो करवाएगा उसके लिए कठोर कारावास, वही जेल और सजा की प्रावधान इसमें किया गया है। साथ ही में इसमें बेटे बेटियों के समान संपत्ति का अधिकार दिया गया है और वैध और अवैध, अवैध मतलब जो अब लिव इन रिलेशन में रह रहे उन सबके संतानों, जो भी संतान होंगे उनको समान अधिकार दिया जाएगा। और किसी व्यक्ति की मृत्यु की स्थिति में ये जो प्रस्तावित UCC है, पति पत्नी बच्चों के साथ उसके माता पिता के भी अधिकार को इसमें सुनिश्चित करेगा। अभी तक जो हिंदू विवाह अधिनियम में है उसमें जब किसी पति पत्नी में से किसी की मृत्यु हो जाती है तो जो पत्नी या पति, मतलब अगर पति की मृत्यु हो गई तो पत्नी, बच्चे और पति की माता का ही अधिकार रहता था, पिता का नहीं रहता था और भाई बहन का नहीं रहता था। हालांकि ये मुस्लिम लॉ में ये था। अब क्या है कि इसमें वो भी पिता भी शामिल हो गया है और इस तरह से कहीं ना कहीं ये कुछ जो अभी हिंदू धर्म में भी ये चीजें परिवर्तन करेगा। तो आइए देखते हैं कि ये एक्ट जो है इससे जो मुसल, मुसलमानों के लिए जो पर्सनल कानून है उनमें क्या बदलाव हो सकते हैं, और थोड़ा सा देखेंगे कि हिंदुओं के लिए क्या बदलाव हो सकते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले जो है इस प्रस्तावित UCC में मुस्लिम महिलाओं और पुरुषों के लिए विवाह की न्यूनतम आयु 1821 वर्ष कर दिया गया है, जो अभी तक जो है 13 वर्ष से ज्यादा की बात की जाती है, ज्यादातर जगह वो 16 वर्ष के ऊपर की बात थी। और उसको लेके मामला भी चल रहा है कि जो मुस्लिम जो पर्सनल लॉ है और जो चाइल्ड पॉक्सो एक्ट है, उन दोनों के कंट्राडिक्शन को लेकर मामला जो है सुप्रीम कोर्ट के जो है सीजीआई के ही बेंच में लंबित पड़ा हुआ है कि किसको प्राथमिकता दिया जाए, चाइल्ड जो मुस्लिम पर्सनल लॉ है उसको दिया जाए या चाइल्ड प्रोटेक्शन को उसमें वरीयता दी जाए। तो इसमें ये सबको 18 और 21 कर दिया गया है। साथ ही यह विधेयक द्विविवाह या बहुविवाह की प्रथाओं को गैर कानूनी घोषित कर देता है और इसमें इद्दत और निकाह हलाला जैसी कुछ मुस्लिम विवाह प्रथाओं को भी स्पष्ट रूप से रोक लगाने की बात करता है। साथ ही में उत्तराखंड नागरिक संहिता के बाद हिंदुओं के लिए क्या विवाह है, तो पहले इस कानून के तहत अब जो है पैतृक संपत्ति और स्वअर्जित संपत्ति में अंतर खत्म कर देता। पैतृक संपत्ति वो होती है जो पहले से चली आ रही है, उसमें चार पीढ़ियों तक का होता है, यानी बेटा बेटी पोता पोती सब उसके हकदार होते हैं, उसको स्वेच्छा से कोई उसको उसमें वसीयत में उसमें आता ही है। लेकिन स्वअर्जित संपत्ति जो है वो अपने से कुछ भी किसी को भी कुछ कर सकता है, लेकिन अब उसको भी उसी में शामिल कर लिया है। साथ ही में इसमें जो है आ, प्रमुख जो है निर्वास निर्वसीयत उत्तराधिकारी, जब किसी व्यक्ति ने अपना कोई वसीयत नहीं किया है तो उस दौरान उसकी संपत्ति में क्या होगा। पहले यह था कि संपत्ति में श्रेणी वन और श्रेणी दो की बात की जाती थी। श्रेणी वन में यह था कि जो पति पत्नी मतलब पति है तो पत्नी बच्चे यानी विधवा बच्चे माता, ये श्रेणी वन में आए थे। इसके बाद जो है और भाई बहन और पिता आदि आते थे श्रेणी दो में, उसके बाद और रिश्तेदार आते थे। अब पिता को भी इसमें शामिल कर लिया गया है, तो कहीं ना कहीं इसमें कहीं ना कहीं हिंदू के जो पर्सनल लॉ है उसमें भी चेंज आया है। अब प्रश्न ये है कि ये लाया क्यों गया है, है ना, इसको लाने के पीछे जो वजह है वो क्यों थी। तो देखिए, समान नागरिक संहिता की बात तो बहुत पहले से की जाती रही है और इसको लाने का मेन उद्देश्य है कि महिलाओं की स्थिति में सुधार करना है और महिला पुरुष को एक समान लाना है और धर्म के आधार पे जहां तक जो अंतर है वो तो प्राकृतिक है, लेकिन धर्म के आधार पे महिलाओं और पुरुषों के अधिकारों में या एक महिला के दूसरे धर्म के महिला के साथ अधिकारों में कोई भेदभाव नहीं किया जाना चाहिए, यानी एक सकारात्मक मानसिकता से इसको लाया गया है। जहां तक लिव इन रिलेशंस की बात है, जिसकी कुछ लोग आलोचना करना शुरू कर दिए हैं, उसके पीछे भी जो वजह बताई गई है कि कई बार ऐसे मामले आए हैं कि लिव इन में जो है कहीं ना कहीं बहुत सारे ऐसे घृणित हत्या और इस तरह की चीज़ें आई हैं, तो उस चीज़ों से बचने के लिए ही अगर कोई गलत मंशा से लिव इन में रह रहा है तो पंजीकरण अगर कराना अनिवार्य कर दिया जाएगा तो वह लिव इन में जो है कहीं ना कहीं उसको गलत मंशा से लिव इन में रहना जो है उसको क्या कर देगा, हतोत्साहित होगा, जिससे कहीं ना कहीं अंततः जो है महिलाओं की जो कई बार जान का खतरा और इस तरह की घटनाएं आ रही हैं उसको बचावा देने की बात है। क्योंकि जब ये कमेटी जो जस्टिस रंजना देसाई की कमेटी जब उत्तराखंड के गांव में घूम रही थी तो वहां के लोगों में ये बात कही गई कि वो इसको लेकर चिंतित हैं लिव इन रिलेशंस को, तो उस चीज़ों को भी वो कैटर करने की कोशिश की गई है, ठीक है। और जो उसके कहीं ना कहीं उसको विवाह के समा-, समकक्ष मानने और वो सारे अधिकार देने की बात की गई है कि अगर पुरुष लिव इन में रहने वाले महिला को छोड़ता भी है एक तरफा तो वो उसको भरण पोषण देने का अधिकार है, ठीक है। तो ये सारी बातें हैं। आइए देखते हैं <coughs> अगला जो है NexCAR19 स्वदेशी CAR-T सेल थेरेपी अब व्यावसायिक उपयोग के लिए उपलब्ध है। देखिए एक NexCAR19 एक इम्यूनोथेरेपी है जो ब्लड कैंसर का इलाज करती है। और ये जो व्यक्ति हैं बीके गुप्ता, ये दिल्ली के एक डॉक्टर है प्रसिद्ध, इनका जो है इलाज हुआ है इसी पहले ये आदमी है जो इसके तहत इलाज, इलाज और लोगों का हुआ है, लेकिन कमर्शियली इस, इसके जो व्यावसायिक रूप से इनका इलाज हुआ है। और इलाज के बाद जो है टाटा रिसर्च इंस्टीट्यूट ने जो वहाँ पे है मुंबई ने, वहीं पे इलाज हुआ है और उन्होंने इन्हें जो है कैंसर से, कैंसर के किसी भी प्रभाव लक्षण से मुक्त घोषित किया है। हालांकि अभी ये दो साल ऑब्जर्वेशन में रहेंगे, जांच वो करेगी, लेकिन ये है पूरी तरह से स्वस्थ माने गए हैं और अपने काम पे लौट गए हैं। तो कहीं ना कहीं अक्टूबर में जो ये NexCAR19 प्रौद्योगिकी जो सी ए आर जो है CAR T, C A R T chimeric antigen repository T cells कोशिका है, उसको लेकर जो व्यावसायिक अनुमति दी गई थी उसको उसी के बाद इसका इलाज शुरू हुआ है। तो आइए हम देखते हैं कि ये मामला क्या है। तो देखिए अभी चर्चा में है कि यही चौसठ वर्षीय डॉक्टर कर्नल बी के गुप्ता हैं और ये 2022 में इनका बोन मैरो ट्रांसप्लांट भी हो गया था। उसके बाद ये, ये इलाज हुआ है और ये कैंसर कोशिकाओं से मुक्त हो गए हैं और अब अपने काम धंधा भी करने लगे हैं। और यह भारत के औषधि नियामक द्वारा C A R T cell therapy के व्यावसायिक उपयोग को मंजूरी देने के बाद उसके छह महीने बाद इनका इलाज हुआ है और इस इलाज में लगभग बयालीस लाख रुपए खर्च आया है। और उसके बाद जो है इनके इलाज के बाद ये पहले मरीज बन गए हैं जिनका जो है कहीं ना कहीं, अ, इससे कैंसर से मुक्त हुए हैं, पूरी तरह से मुक्त हुए हैं। हालांकि जो बयालीस लाख खर्च आया है यह विदेशों में इसी इलाज को लेकर आने वाले तीन से चार करोड़ खर्च का वन बाई टेंथ परसेंट है। यानी जो विदेशों में इसी इलाज को अगर विदेश में ये कराते तो तीन से चार करोड़ खर्च आता, यहाँ पे ये चालीस बयालीस लाख के खर्च में ही इनका जो है इलाज हो गया है। तो इसलिए ये चर्चा में है।
NexCAR19 जो है कैंसर थेरेपी, ये इस नाम से है जिससे इलाज हुआ है और उसको जो प्रौद्योगिकी है उसे C A R T CAR T cell therapy बोला जाता है। अभी उसको देखेंगे एक एक करके, कंफ्यूज ना हो। तो ये जो केंद्रीय मानक औषधि मानक नियंत्रण संगठन है, इसने अक्टूबर 2023 में आईआईटी बॉम्बे द्वारा संपोषित कंपनी इम्यूनो एक्ट एक कंपनी है जो कहीं ना कहीं एक निजी क्षेत्र की कंपनी है जो आईआईटी बॉम्बे के सहयोग से उसको बनाया जा रहा है और उसके साथ ये रिसर्च करना की है। इसी ने ही अपने ये प्रौद्योगिकी को कार्ट प्रौद्योगिकी को NexCAR19 के नाम से जो है सीडीएसओ ने इसको व्यावसायिक अनुमति दी थी। और अभी जो है ये NexCAR19 जो है देश के 10 से अधिक शहरों में 30 से अधिक अस्पतालों में इसका उपला, उप, जो है इलाज किया जाता है। 15 वर्ष से अधिक आयु के मरीज जो बी, बीटा सेल कैंसर, एक बी लिम्फोसाइट कैंसर है, एक ब्लड कैंसर मान सकते हो, से पीड़ित हैं, इन केंद्रों में इस एक बार के चिकित्सा के लिए पात्र हैं। एक बार चिकित्सा हो जाती है फिर वो व्यक्ति पूरी तरह से ठीक हो जाता है, ऐसा इसमें माना जाता है। तो काइमेरिक एंटीजन रिसेप्टर, इसको पूरा नाम है कार टी सेल थेरेपी, तो इसको कहते हैं chimeric antigen receptor T cell therapy क्या होती है। ये देखिए टी सेल एक, एक तरह से जो वाइट सेल होती हैं, वाइट ब्लड सेल जो है श्वेत रक्त कोशिकाएं, उसी में से ही एक टी कोशिका होती है जिसमें कैंसर को, जिसमें थोड़ा बहुत टी कोशिकाओं को थोड़ा बहुत चेंज किया जाता है और इसके बाद उसमें ये गुण आ जाता है कि वह कैंसर की कोशिकाओं को पहचान दे। उसको लेकर इस टेस्ट टी सेल कोशिकाओं में जेनेटिकली एक CAD nine genes, CAD nineteen होता है, एक प्रोटीन होता है जिसके जो कहीं ना कहीं कैंसर जो कोशिकाएं होती है, ब्लड कैंसर कोशिकाएं, उसमें पाया जाता है। तो वो दूसरे कैड नाइन जीन्स प्रोटीन उसमें डाल दिया जाता है, जिससे ये कोशिकाएं कैंसर कोशिकाओं को पकड़ने के लिए सक्षम हो जाती हैं। देखिए जो हमारा इम्यून सिस्टम होता है वो क्या काम करता है, जैसे कोई ऐसी को, जो खराब चीजें या विषाणु या वायरस या बाह्य चीजें हैं जिसको नुक्स-, जिसको समाप्त, इवन दैट कोशिका को भी समाप्त करना है, तो वो व्हाइट ब्लड सेल वाली कोशिकाएं, लिम्फोसाइट कोशिकाएं हैं, वही उसको भक्षकणु बोलते हैं, वो खा के समाप्त कर देती हैं। और जो कैंसर कोशिकाएं होती हैं उसको अमर कोशिकाएं कहते हैं, जो काम कोई नहीं करती लेकिन अमर हो जाती हैं। तो ऐसी कोशिकाओं को पहचान आ सके उसको लेकर हम जो मरीज से ब्लड से टी सेल निकाला जाता है, फिर उसमें कैड नाइन के साथ जोड़ा जाता है, इसीलिए उसको काइमेरिक एंटीजन बोलते हैं। काइमेरिक वो होता है जिसमें एक से ज्यादा जीनोटाइप हो, यानी उस मैंने एक जीन में एक से ज्यादा जीनोटाइप होता है, उसको कैमरिक बोलते हैं साइंस की टेक्नोलॉजी में, बायोलॉजी के। तो कैमरिक होता है, टी सेल एंटीजन होता है, उसको डाल दिया जाता है, रिसेप्टर कर देते हैं। यानी कैमरिक एंटीजन को, कैमरिक इसलिए है क्योंकि एंटीजन रिसेप्टर को टी सेल में जोड़ दिया जाता है और उसके बाद वो टी सेल यानी CAR-T सेल जो फिर होती है उसको मनुष्य के उसमें ट्रांसप्लांट कर दिया जाता है। फिर वो ऐसे ही कोशिकाएं ब्लड कैंसर की कोशिकाओं को पकड़ पकड़ के मारने लगती है और अंततः धीरे धीरे पूरे ब्लड कैंसर की जो है जितनी भी कोशिकाएं होती हैं उनको समाप्त कर देती है। जब समाप्त हो जाता है तो व्यक्ति को क्या कर दिया जाता है, स्वच्छ घोषित, स्वस्थ घोषित कर दिया जाता है, जैसे डॉक्टर गुप्ता को किया गया था। तो ये जो प्रौद्योगिकी है, ये NexCAR19, वो भी एक कैरियोमिक, chimeric antigen receptor T cells gene therapy है और इसे जैसे भारत में इम्यूनो एक्ट द्वारा बनाया गया है और यह भी कैंसर की कोशिकाओं को पकड़ के उनका इलाज करती है, ठीक है ना। यह कैंसर के अन्य उपचारों से कितना प्रभावी और भिन्न है। कैंसर के जो और और खासतौर से ब्लड कैंसर के जो उपचार है, ब्लड ट्रांसफ्यूजन होता है, बार बार जाओ ब्लड दो वो करो, या बोन मैरो ट्रांसप्लांट होता है, वो उसकी सफलता नहीं होती। जैसे इन्हीं डॉक्टर साहब के ही बोन मैरो ट्रांसप्लांट ये 2022 में करा चुके थे, लेकिन उसकी सफलता नहीं मिली थी। तो ऐसे में इससे उम्मीद है कि ये एक बार में ही पूरा इलाज कर सकती है और वैसे ही इसने अपना इलाज किया है। इस इलाज पर कितना खर्च आएगा, जैसे आपने पता है कि 42 लाख है, तो जो इम्यून वाला जो है, इम्यून कैट, इम्यून एक्ट जो ये इंक्यूबेटर है आईआईटी बॉम्बे की, उसका कहना है कि इस इलाज पे खर्च 30 से 40 लाख आएगा। हालांकि इतना पैसा सबके लिए संभव नहीं है, इसीलिए ये कंपनी कह रही है कि जब ये बड़े पैमाने पे इसका प्रयोग होने लगेगा तो ये खर्चा 10 लाख के आसपास, 10 से 20 लाख आस, आसपास आ जाएगा। हालांकि जो 30 से 40 लाख का खर्चा है, अभी भी जो इस इलाज के लिए वैश्विक स्तर पे जो चीजें की जाती है उसका वन बाई टेंथ है, और जब 10 से 20 लाख आ जाएगा तो जाहिर सी बात है ये तब भी महंगा रहेगा, लेकिन फिर भी ये कहीं ना कहीं लोगों की जान बचाने में संभव हो सकता है। और आपको आश्चर्य होगा कि कुछ ही एक दो देशों के छोड़ दिया जाए तो CAR-T थेरेपी जो है, सेल थेरेपी, ज्यादातर विकसित देशों के पास भी नहीं है। यह कहीं ना कहीं भारत के लिए एक गर्व की बात है। हालांकि अभी भी बहुत महंगी प्रौद्योगिकी है, लेकिन फिर भी ये अगर देखा जाए तो कैंसर के इलाज में एक महत्वपूर्ण उपलब्धि है और इसको जो है आप बधाई के पात्र हैं सभी भारतीय लोग जो है, है ना। ठीक है, चलिए आज इतना ही, बाकी कल मिलते हैं। नमस्कार।